वैकेंसीज आई है फायरमैन की, उसके बारे में कि उसका कैसे उसकी क्वालिफ़िकेशन चाहिए और उसका लास्ट डेट क्या है, उसका क्या क्या सैलरी होगी और कितनी सीटें हैं और साथ ही साथ कि कैसे उसका EXAM होगा, क्या पैटर्न होगा उसके EXAM का। सो, हम उसके बाद हम देखेंगे कि previous year का क्या कट ऑफ था, क्या कट ऑफ रहने वाला है। सो, ये सारा कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। सो, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, please like करें और जितना हो सके उतना share करें। सो, हम पहला देखते हैं यहाँ पे कि जो अभी वैकेंसीज आई हैं उसका लास्ट डेट जो है वो twenty fifth of March twenty twenty one है, यानी पच्चीस मार्च दो हज़ार इक्कीस है। और जो जो ये वैकेंसीज़ हैं वो लेवल थ्री की हैं, जिसमें कि जो वेतन रहेगा इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार सौ रुपये के आसपास रहेगा, जो यहाँ दिखा रखा है। सो, इसके बाद हम देखते हैं क्या कि जो वैकेंसीज़ हैं वो कितनी थी। टोटल वैकेंसीज़ जो हैं वो तेईस सौ अस्सी हैं, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं तेईस सौ अस्सी है, जो कि अलग अलग जो कैटेगरीज हैं उसमें डिवाइडेड है। उसके बाद हम देखते हैं क्या कि इसमें जो क्वालिफ़िकेशन है वो क्या मांगी गई है और कौन बच्चे उसको भर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो क्वालिफ़िकेशन है शैक्षिक योग्यता, उसमें जो बताया गया है कि उसमें आपको टेन प्लस टू होना चाहिए, ठीक है, और साथ ही साथ वो अपने bihar बोर्ड से हों तो वो हो तो वो उसमें भर सकते हैं। और इसमें देखा बताया गया है कि जो आपकी एज होनी चाहिए वो जनरल कैटेगरी के लिए जो मेल हैं उनके लिए अट्ठारह से लेके पच्चीस साल तक होना चाहिए, और जो ओबीसी हैं जो अट्ठारह से लेके सत्ताईस साल तक, और जो महिलाएं हैं वो अट्ठारह से अट्ठाईस तक, और जो एस सी एस टी हैं वो अट्ठारह से तीस साल तक, और जो पाँच साल का जो छूट मिलती है वो जो भी रिज़र्व कैटेगरी होती है वो उनके लिए वहाँ दी गई है। सो, अब देखते हैं कि शारीरिक मापदंड है वो क्या रहना चाहिए, ठीक है। उसमें आपको जो दिया गया है वो एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर जो आपकी हाइट होनी चाहिए, जो कि जनरल कैटेगरी के लिए है पुरुषों के लिए, और जो ओबीसी के लिए है वो वन हंड्रेड सिक्सटी यानी एक सौ साठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, और एस सी एस टी के लिए भी वन हंड्रेड सिक्सटी सेंटीमीटर है, महिलाओं के लिए वन फिफ्टी फाइव सेंटीमीटर एक सौ पचपन सेंटीमीटर है, ठीक है। और यहाँ देखेंगे जो कि सीना बिना फुलाए वो होना चाहिए इक्कीस सेंटीमीटर, और जो फुला कर होना चाहिए वो होना चाहिए छियासी सेंटीमीटर। और उसके बाद देखते हैं जो ओबीसी के लिए है वो बिना फुलाए इक्कीस सेंटीमीटर और फुला कर होना चाहिए छियासी सेंटीमीटर।
तो अब आगे देखते हैं हम। और महिलाओं के लिए जो भी है वो मापदंड। आगे देखते हैं कि क्या प्रक्रिया है, कितने चरण में परीक्षाएं होंगी और कैसे कैसे हमें मेरिट लिस्ट तैयार होगी। सो पहले चरण में जो होगी वो लिखित परीक्षा होगी, जो कि रिटन टेस्ट है। वो सौ नंबर के क्वेश्चन होंगे, सौ क्वेश्चन होंगे वहाँ पे, जो कि मैट्रिक लेवल के होंगे, सिर्फ ten plus ten plus two के नहीं, सिर्फ टेंथ के। और आपको सिर्फ दो घंटे मिलेंगे और आपको ओ एम आर सीट पे जो भी भरना है। यहाँ ध्यान रखें कि अगर आपने अपना रोल नंबर गलत भरा या उसमें कुछ काटा चाहे कुछ भी किया तो इससे आपका परीक्षा सीधे तौर से रद्द कर दिया जाएगा। और यहाँ आप देख सकते हैं कि जो लिखित परीक्षा है उसमें तीस प्रतिशत जो अंक हैं वो पाने आवश्यक हैं, अन्यथा उसको असफल घोषित कर दिया जाएगा। यहाँ पे दिया हुआ है क्योंकि वो उतने नंबर चाहिए कि आपके पेपर जो है वो चेक हो सके। उसके बाद जब दूसरा चरण आता है उसमें क्या होता है कि आपकी जो फिजिकल है, शारीरिक दक्षता, वो चेक की जाती है कि आप कितने फिट हैं। उसके लिए होता है अगर आप दौड़ जो कि एक मील यानी एक पॉइंट छः किलोमीटर की होती है वो छः मिनट में पूरी करनी पड़ती है। अगर पाँच मिनट से आपने कम में पूरी कर दी तो आपको यहाँ पे पचास अंक मिलेंगे। अगर आपने पाँच मिनट से पाँच मिनट बीस सेकेंड लगाया तो चालीस, और पाँच मिनट बीस से लेके पाँच मिनट चालीस पे तीस, और जो आपने पाँच मिनट चालीस से छः मिनट लगाया तो बीस अंक मिलेंगे, और छः मिनट से ज़्यादा वाले को असफल घोषित किया जाएगा। सो आप महिलाओं के लिए भी ऐसे ही हैं, जो कि चार मिनट से कम पे पचास, और चार मिनट से चार मिनट बीस के लिए चालीस, और चार मिनट बीस से चार मिनट चालीस के लिए तीस, और चार मिनट चालीस से पाँच मिनट तक बीस है। और उसके बाद आता है, आप देख सकते हैं अगला चरण, जिसमें गोला फेंक होता है, जिसमें पच्चीस अंक मिलते हैं, जो कि सभी पुरुषों के लिए है। सोलह पाउंड का गोला होता है और एक पाउंड में आपको चार सौ, साढ़े चार सौ के आसपास ग्राम के आसपास होता है। तो आप देख सकते हैं कि जो सोलह फीट है से अट्ठारह फीट तक अगर फेंकते हैं आप तो उसको नौ अंक मिलते हैं, और जो सत्रह से ज़्यादा फेंकते हैं अट्ठारह फीट तक उसको तेरह अंक मिलते हैं। जो अट्ठारह फीट से ज़्यादा और उन्नीस फीट तक फेंकते हैं सत्रह, और उन्नीस फीट से ज़्यादा और बीस फीट तक फेंकते हैं वो इक्कीस, और बीस फीट से ज़्यादा पे पच्चीस अंक मिलते हैं। हम देख सकते हैं कि अगर उससे कम फेंकते हैं तो आपको असफल घोषित कर दिया जाएगा। महिलाओं के लिए भी इसी प्रकार है, जो कि बारह फीट से तेरह फीट तक नौ, और तेरह फीट से ज़्यादा चौदह फीट तक तेरह, और चौदह फीट से ज़्यादा पंद्रह फीट तक सत्रह, पंद्रह फीट से ज़्यादा और सोलह फीट तक इक्कीस, और सोलह से ज़्यादा पच्चीस अंक। उसके बाद ऊंची कूद है, जिसको हाई जंप बोलते हैं, जिसमें कि अगर आप पुरुषों की बात की जाए तो चार फीट है, जिसमें चार फीट तक आपको तेरह अंक मिलेंगे, चार पॉइंट चार इंच, चार फीट चार इंच के लिए सत्रह, चार फीट चार आठ इंच के लिए इक्कीस और पाँच फीट के लिए पच्चीस अंक मिलेंगे। और महिलाओं के लिए तीन फीट है, जो कि तेरह अंक है।
और तीन फीट और चार इंच अगर कूदती हैं तो उनको सत्रह और तीन फीट आठ इंच पे इक्कीस और चार फीट पे आपको पच्चीस अंक मिलते हैं। इन सभी को जोड़ के आपकी एक अंतिम मेधा सूची बनाई जाएगी जो कि मेरिट लिस्ट होगी। अगर आप इन सबको क्वालिफाइंग करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप मेधा सूची में आ ही जाएं। कुछ बच्चे होते हैं जो कि वेटिंग लिस्ट में होते हैं और कुछ बच्चे होते हैं जिनका नाम मेधा सूची में होता है जो कि वहाँ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे। अब अब यहाँ हम देखते हैं कि जो लास्ट ईयर EXAM हुआ था उसमें फायरमैन और कांस्टेबल का एक साथ EXAM हुआ था, जिसमें कि टोटल वैकेंसीज़ की जो संख्या थी वो थी ग्यारह हज़ार आठ सौ पैंसठ थी, जिसका EXAM अभी बारह जनवरी से आठ मार्च के बीच हुआ था और रिज़ल्ट जो है पहले या दूसरे हफ्ते तक आ सकता है जून में। सो, अब उसका कट ऑफ हम देखते हैं जो कि एक्सपेक्टेड है, जिससे कि आपको आइडिया लग जाएगा इस साल हमें कितनी मेहनत करनी चाहिए और कितना टफ कंपटीशन होने वाला है। सो कट ऑफ कुछ इस प्रकार है कि जो जनरल कैटेगरी है उसकी sixty one to sixty three, जो ओबीसी है उसकी fifty eight to sixty one, जो एसटी है उसकी forty nine to fifty two और जो एससी है forty three to forty five। और ये जो कट ऑफ है ये 2018 का है, उस समय ईडब्ल्यूएस नहीं था, इस कारण से यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए हमने कट ऑफ नहीं बताया है। और जो इस बार होगा वहाँ पे ईडब्ल्यूएस है और शायद इस बार फ़ायदा भी आपको अच्छे खासा मिले क्योंकि बहुत कम लोगों ने बनाया है, क्योंकि बहुत सारे लोग बाहर थे, बहुत सारे लोगों के लिए सब ऑफिसेज बंद थी, उस टाइम पे वो बना नहीं पाए। सो देखते हैं आगे क्या होता है, बस आप लगे रहिए और इससे आपको आइडिया मिल गया होगा और पूरा वीडियो आपने देखा उसके लिए आपको धन्यवाद। और आगे भी हम ऐसे ही वीडियो बनाते रहेंगे और आने वाले सारे एग्ज़ाम्स के बारे में कट ऑफ और उसके क्या पैटर्न है उसके बारे में हम बताते रहेंगे। और इसके लिए आपको आपको हमारे साथ बने रहना पड़ेगा। चैनल को जितना हो सके उतना share कीजिए, लाइक कीजिए और हो सके तो सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है।